हम लोगों की एडल्ट लाइफ सिर्फ 13,500 दिनों की होती है, मतलब आपकी जवानी के दिन सिर्फ 13,500 ही होते हैं। ये उम्र होती है 18 से 55 साल के बीच। पर चैलेंज ये है कि पैसे कमाने के लिए, अपना करियर बनाने के लिए और जिंदगी को खुलकर एंजॉय करने के लिए भी हमारे पास सिर्फ इन्हीं 13,500 दिनों का एक पीक टाइम पीरियड होता है। पर अनफॉर्चुनेटली कई लोग अपनी पूरी जवानी दिन रात मेहनत करने के बाद भी इतने पैसे तक नहीं जोड़ पाते कि वो अपने लिए घर तक खरीद सकें और ना ही वो अपनी जवानी के दिन खुलकर एंजॉय कर पाते हैं। और ये बात ऑथर grant sabatier को अपनी जवानी के शुरुआती दिनों में ही बहुत अच्छी तरह समझ आ गई थी। एक्चुअली हुआ ये था कि ऑथर ने अपनी ग्रेजुएशन के बाद कई अलग-अलग कंपनीज में नौकरी करी, पर फिर एक दिन 24 साल की उम्र में उन्हें जॉब से निकाल दिया गया। बट जॉब से निकलने के बाद भी ऑथर को इस बात से इतना बुरा नहीं लग रहा था कि उनकी जॉब चली गई थी। उन्हें तो गम इस बात का था कि इतने साल नौकरी करने के बाद भी उनके पास सेविंग्स के नाम पे सिर्फ दो डॉलर्स ही पड़े थे। फिर ऑथर को यह रियलाइज हुआ कि उस जॉब की इनकम के अलावा उन्हें लाइफ में सर्वाइव कैसे करना है, इस बारे में तो उन्होंने कभी सोचा ही नहीं। और इस चीज की वजह से अब नौबत ये आ गई थी कि उनके पास सर्वाइवल के लिए भी सिर्फ दो डॉलर्स ही बचे थे। और इस दौरान उन्हें फाइनेंशियली इतना ज्यादा स्ट्रगल करना पड़ा कि उन्होंने ये कसम खा ली कि वो अगले 5 साल में कम से कम एक मिलियन डॉलर्स तो सेव करके ही रहेंगे। और उन्होंने ऐसा किया भी, पर कैसे? इसके लिए उन्हें बहुत रिसर्च करनी पड़ी, कई किताबें पढ़नी पड़ी और कुछ बिजनेसेस भी ट्राई करने पड़े। एंड अपनी सेविंग्स को दो डॉलर से एक मिलियन डॉलर्स तक पहुंचाने की इस जर्नी में उन्होंने कुछ इंपॉर्टेंट फाइनेंशियल लेसन्स भी सीखे जो उन्होंने फिर अपनी बुक Financial Freedom में शेयर भी किए हैं। ऑथर ने अपने एक्सपीरियंस से बताया है कि Financial Freedom तक पहुंचने के 7 लेवल्स होते हैं और आज हम इस video में भी ऑथर की बुक Financial Freedom में बताए गए इन्हीं 7 लेवल्स के बारे में डिटेल में बात करने वाले हैं। So let's start. सबसे पहला लेवल है क्लैरिटी। हम सब की लाइफ में एक एज ऐसी आती है जब हम कोई जॉब करने लायक हालत में नहीं रहते। एंड अनफॉर्चुनेटली कई बार लाइफ में कुछ ऐसी कंडीशंस भी होती हैं जब नौकरी छोड़ने के अलावा हमारे पास और कोई दूसरा ऑप्शन बचता ही नहीं। पर अब ये सोचो, क्या आप इस दिन के लिए प्रिपेयर्ड हो? और प्रिपरेशन तो छोड़ो, क्या आपको यह भी क्लियरली पता है कि एक अच्छी लाइफ जीने के लिए आपको हर महीने कितने रुपयों की जरूरत पड़ेगी? और अगर नहीं पता तो Financial Freedom की जर्नी की तरफ यही आपका पहला स्टेप है। इस स्टेप में आपको यह पता लगाना है कि आप जैसी लाइफ जीते हो या जैसी लाइफ आप जीना चाहते हो उसके लिए आपको हर साल कितने रुपयों की जरूरत पड़ेगी। फॉर एग्जाम्पल मान लेते हैं कि जैसी लाइफ मैं जीना चाहता हूं उसके लिए मुझे हर साल 10 लाख रुपयों की जरूरत पड़ेगी। पर क्या सिर्फ 10 लाख रुपए जोड़ने से ही मैं फाइनेंशियली फ्री हो जाऊंगा? नहीं। तो इसके लिए मुझे फिर एक ऐसी अमाउंट कैलकुलेट करनी पड़ेगी जिसके बाद मुझे कभी नौकरी करने की कोई जरूरत ही ना पड़े। और ऑथर ने इस अमाउंट को कैलकुलेट करने का एक सिंपल फॉर्मूला बताया है जिसके अकॉर्डिंग मुझे अपनी ईयरली एक्सपेक्टेड इनकम को 25 से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। और इस हिसाब से 10 लाख को 25 से मल्टीप्लाई किया जाए तो बनते हैं 2.5 करोड़ रुपए। मतलब मुझे फाइनेंशियली फ्री होने के लिए फिलहाल कम से कम 2.5 करोड़ रुपयों की जरूरत है। वैसे तो अगर हम इन्फ्लेशन और बाकी इकोनॉमिक फैक्टर्स को भी इंक्लूड करें तो ये कैलकुलेशन थोड़ी कॉम्प्लेक्स हो जाएगी, पर शुरुआत में क्लैरिटी के लिए अगर आप इसी अमाउंट को भी अचीव कर पाओ तो भी बहुत है।
अब इस सिंपल कैलकुलेशन के हिसाब से आपको अपनी Financial Freedom के लिए कितने रुपयों की जरूरत पड़ेगी, ये मुझे कमेंट सेक्शन में जरूर लिखकर बताना। अब दूसरा स्टेप है सेल्फ सफिशिएंसी। एक आम इंसान नौकरी लगने के बाद भी सिर्फ अपनी सैलरी के सहारे अपनी सारी जरूरतें पूरी नहीं कर पाता। हमें किसी न किसी चीज के लिए उधार लेने की या ईएमआई बनवाने की जरूरत पड़ ही जाती है। और ऑथर के हिसाब से अगर आप भी उन लोगों में से हो जो अपनी जरूरतों के लिए उधार या ईएमआई का सहारा लेते हो, तो आप नौकरी लगने के बाद भी खुद को सेल्फ सफिशिएंट नहीं कह सकते। और इसलिए फाइनेंशियल इंडिपेंडेंस अचीव करने की जर्नी में आगे बढ़ने से पहले आपको सेल्फ सफिशिएंट बनना पड़ेगा। पर क्या आपको सेल्फ सफिशिएंट बनने का सही तरीका पता है? अगर नहीं तो आप ऑथर की बताई हुई इस टेक्निक को फॉलो कर सकते हो। इसके लिए आपको सबसे पहले अपनी नेटवर्थ कैलकुलेट करनी पड़ेगी, जिसके लिए आपको अपना कैश फ्लो हर महीने ट्रैक करना पड़ेगा। और हाँ, हर महीने की एंड में आपको अपनी नेटवर्थ की अपडेटेड वैल्यू तब तक ट्रैक करनी पड़ेगी जब तक आप सेल्फ सफिशिएंट बन नहीं जाते। नेटवर्थ का फॉर्मूला होता है total assets minus total liabilities. Assets मतलब कोई भी वो चीज जो आपको पैसे कमा कर देती है, जैसे इन्वेस्टमेंट से मिलने वाला मंथली रिटर्न या कोई रेंटल इनकम एटसेट्रा। और लायबिलिटीज मतलब हर वो चीज जो आपकी जेब से पैसे खर्च करवाती है, जैसे कार या फोन की ईएमआई एटसेट्रा। एंड जब आपकी टोटल एसेट्स की वैल्यू आपकी टोटल लायबिलिटी से इतनी ज्यादा बड़ी हो जाए कि कोई नई लायबिलिटी ऐड होने के बाद भी आपकी नेटवर्थ नेगेटिव में ना जाए, तो इसका मतलब है आप सेल्फ सफिशिएंट बन चुके हो। और बस Financial Freedom के दूसरे स्टेप पर आपको इसी चीज को हर महीने ट्रैक करना है और अपने एसेट्स की वैल्यू को तब तक बढ़ाते रहना है जब तक आप सेल्फ सफिशिएंट बन नहीं जाते। अब Financial Freedom तक पहुंचने का तीसरा लेवल होता है ब्रीदिंग रूम। वैसे ब्रीदिंग रूम का मतलब है थोड़ी चैन की सांस लेने का समय। देखो, सेल्फ सफिशिएंसी वाले पिछले लेवल को पार करने के बाद आपकी लायबिलिटीज का बर्डन ऑलरेडी कम हो जाएगा और आपके ऊपर कोई उधार नहीं रहेगा। पर फिर भी आपको अपनी लाइफ चलाने के लिए और अपने डेली के खर्चे उठाने के लिए एक मंथली सैलरी की जरूरत तो पड़ेगी ही। पर सोचो, अगर आप इसी तरह बस हर महीने अपनी सैलरी का ही इंतजार करते रहोगे तो फिर आप उन 13,500 दिनों में से बचे हुए टाइम को कुछ बड़ा करने के लिए और अपने ड्रीम्स को पूरा करने के लिए कैसे यूज करोगे? और कुछ भी बड़ा करने के लिए आपको अपना सारा टाइम नौकरी के बजाय पूरी तरह उस ड्रीम प्रोजेक्ट पर लगाने की जरूरत तो पड़ेगी ही, और इसके लिए आपको थोड़ा ब्रीदिंग रूम तो चाहिए ही होगा। और ये सिर्फ तभी मुमकिन है जब आप अपने एसेट्स और बाकी के इन्वेस्टमेंट से इतनी कमाई करने लग जाओ कि आपको महीने के एंड में सैलरी का इंतजार करने की जरूरत ही ना पड़े और आप अपने डेली के खर्चे सिर्फ अपनी एसेट्स और इन्वेस्टमेंट से होने वाली कमाई से ही निकाल पाओ। और इस लेवल तक पहुंचने के लिए आपको पर्सनल फाइनेंस की नॉलेज, इन्वेस्टमेंट्स की नॉलेज और जबरदस्त सेल्फ डिसिप्लिन की जरूरत पड़ेगी, ताकि आप अपनी वांट्स पर खर्च करने के बजाय अपनी नीड्स पर ज्यादा खर्च करो और बाकी के पैसों को सही जगह इन्वेस्ट करो। इसके बाद आता है चौथा लेवल जो है स्टेबिलिटी। दोस्तों, अभी तक हमने अपनी इनकम बढ़ाने के बारे में बात करी, चाहे वो हमारी जॉब से होने वाली इनकम थी या एसेट से होने वाली इनकम। पर ऑथर के according multiple sources of income होने के बाद भी आप स्टेबिलिटी के लेवल तक नहीं पहुंच पाते हो।
और फाइनेंशियली स्टेबल होने से ऑथर का मतलब है कि कैश की फॉर्म में और अकाउंट में इतनी सेविंग्स होना कि सारे इनकम सोर्सेज बंद हो जाने के बाद भी आप अपनी जिंदगी के अगले छह महीने खुलकर जी पाओ। फॉर एग्जाम्पल, मान लो आप सबसे पहले एक जॉब करते थे जहां से आपको हर महीने पचास हजार रुपए की मंथली सैलरी मिलती थी, पर फिर कुछ महीने पैसे जोड़कर आपने एक एसेट बनाया और एक कार खरीदी और उसे टैक्सी सर्विसेज में रजिस्टर करवा दिया एंड अपनी साइड इनकम भी शुरू कर दी। अब आपके पास भले ही दो इनकम सोर्सेज हैं, पर फिर भी आप फाइनेंशियली स्टेबल नहीं कहलाओगे, क्योंकि ये दोनों इनकम सोर्सेज किसी अनफॉर्चुनेट कंडीशन की वजह से बंद हो सकती हैं। एंड इसलिए आपको Financial Freedom के चौथे लेवल स्टेबिलिटी पर पहुंचने के लिए कम से कम इतना कैश सेव करना पड़ेगा जिसके बाद आप बिना किसी इनकम सोर्स के भी अपनी जिंदगी के अगले छह महीने खुलकर जी पाओ। इसके बाद जो पांचवा स्टेप आता है उसे कहते हैं फ्लेक्सिबिलिटी। जब आप छह महीने के लिए डेली एक्सपेंसेस मैनेज करने लायक पैसे सेव कर लोगे तो आप फाइनेंशियली थोड़े स्टेबल तो हो जाओगे, पर फिर भी आप फाइनेंशियली फ्लेक्सिबल नहीं हो पाओगे। और फाइनेंशियली फ्लेक्सिबल होने से ऑथर का मतलब है कि आपके पास अब सेविंग्स में छह महीने नहीं बल्कि दो साल के एक्सपेंसेस को मैनेज करने लायक कैश पड़ा होना चाहिए। पर ये जितना सिंपल लगता है उतना है नहीं, क्योंकि मान लो आप अपनी सैलरी का सिर्फ तीस परसेंट हिस्सा ही हर महीने सेव कर पाते हो, वैसे जो कि ज्यादातर लोग नहीं कर पाते, पर फिर भी अगर आप ऐसा कर पाते हो तो आप छह महीने के एक्सपेंसेस के लायक पैसे जोड़ने के लिए कम से कम बीस महीने लगा दोगे। मतलब ऑलमोस्ट दो साल के बाद आप सिर्फ इतने पैसे ही जोड़ पाओगे कि आप फाइनेंशियली थोड़े स्टेबल हो पाओ। और इसका मतलब यह है कि फिर आपको अगले दो साल के एक्सपेंसेस के लायक पैसे जोड़ने के लिए और भी बहुत ज्यादा टाइम लगेगा, जो कि Financial Freedom को प्रैक्टिकली अचीव करने का एक सही तरीका नहीं है। और इसलिए ऑथर कहते हैं कि इस लेवल पर फिर से आपको सेविंग्स नहीं बल्कि अपनी अर्निंग के सोर्सेज को बढ़ाने के बारे में ज्यादा ध्यान देना चाहिए और आपको अपनी जॉब से होने वाली इनकम को एक लॉन्च पैड की तरह देखना चाहिए, जहां से आप एक प्राइमरी इनकम कमाकर फिर उस प्राइमरी इनकम के सहारे और भी ज्यादा इनकम जनरेट करने वाले दूसरे सोर्सेज क्रिएट कर पाओ। इसके बाद आता है स्टेप नंबर सिक्स, जो है Financial Freedom. इस लेवल पर पहुंचने के लिए पिछले सारे स्टेप्स में अभी तक आपने सिर्फ वही काम किए हैं जहां आपको इनकम जनरेट करने के लिए अपने टाइम को किसी ना किसी जगह इन्वेस्ट करना पड़ा, चाहे अपनी जॉब में या साइड इनकम के लिए शुरू किए गए किसी बिजनेस में। मतलब अभी तक आपको पैसे कमाने के लिए अपना बहुत टाइम बेचना पड़ा, पर इस लेवल पर आपको अब कुछ नया और अलग करना पड़ेगा और आपको एक अलग माइंडसेट डेवलप करना पड़ेगा जिसे ऑथर कहते हैं एंटरप्राइज माइंडसेट। आपको अब पैसे से पैसा कमाने के बारे में और भी ज्यादा सीखना पड़ेगा और कुछ ऐसी अपॉर्चुनिटीज ढूंढनी पड़ेंगी जहां से आपका पहले का कमाया हुआ पैसा ही आपको नए पैसे और कई गुना ज्यादा पैसे कमा कर दे। और अगर आप ये स्किल सीख जाते हो और इस लेवल पर पहुंच जाते हो तो फिर आपको पैसे कमाने के लिए अपने टाइम को किसी भी जगह पर इन्वेस्ट करने की जरूरत पड़ेगी ही नहीं, बल्कि आपका पहले का कमाया हुआ पैसा ही आपको लगातार और पैसे कमा कर देता रहेगा और इसके बाद आप कंप्लीटली एक फाइनेंशियली फ्री लाइफ जीना शुरू कर दोगे। एंड इन सारे लेवल्स के बाद आप फाइनली लेवल सेवन पर पहुंच जाओगे, जिसे कि कहते हैं एबंडेंट वेल्थ।
शायद आपको लग रहा होगा कि Financial Freedom ही सब कुछ है, पर यह फेज आपको Financial Freedom के भी एक लेवल ऊपर पहुंचा देगा, जहां आपके पास आपकी जरूरतों से कई गुना ज्यादा पैसा मौजूद होगा। एंड इस लेवल पर पहुंचने के बाद आप कोई काम नहीं करते हो और ना ही पैसों के बारे में ज्यादा सोचते हो, और आप कोई भी महंगी से महंगी चीज बिना ज्यादा सोचे खरीद सकते हो, चाहे वो कोई महंगी गाड़ी हो या महंगा घर। आपके पास इतना पैसा होता है कि आप दिन रात उसे खर्च करते रहो, फिर भी वो लगातार बढ़ते ही रहेगा, क्योंकि आप अपनी इन्वेस्टमेंट्स के जरिए पैसा कमाने का एक ऐसा ऑटोमेटिक प्रोसेस क्रिएट कर देते हो जहां आपके बिना ज्यादा एफर्ट्स डाले ही आपके पैसे से और पैसा बनते ही जाता है। और तो और आपके हायर्ड किए हुए लोग ही आपको और पैसा कमा कर देते हैं। और फाइनली इस लेवल पर आप अपनी मनचाही लग्जरी लाइफ जी सकते हो। पर हाँ, इस लेवल तक पहुंचने की कोई सबसे इंपॉर्टेंट स्किल है तो वो है इन्वेस्टमेंट स्किल्स, और आपको बहुत कम उम्र से ही इन्वेस्टमेंट करनी शुरू कर देनी चाहिए। दोस्तों, क्या आपको ये वीडियो पसंद आई? अगर सच में आपको मेरा कंटेंट वैल्यूएबल लगता है तो मुझे प्लीज बताएं, और इस चैनल को सब्सक्राइब करें, इस वीडियो को लाइक करें और बेल आइकन दबाएं फ्यूचर वीडियो अपडेट्स के लिए। Thank you.